नमस्कार मित्रों, पिछले पाठ में हम लोगों ने साठ श्लोक तक देख लिया था। अब हम लोगों को ये राजा का और मन नल का और पथिक का जो संवाद चल रहा है उसी का कुछ अंश बचा हुआ है, वो देखना है। तो पथिक कह रहा है, पथिक नल से कह रहा है कि तन न जाने स कह सुकृति तेन तस्याः श्रवणादेव उल्लसद बहुल पुलकांकुरोत्तंभितांशुकायाः पुरो विस्तरेण एवं वर्तिता एवं वर्णितः। वो कह रहा है कि तन न जाने, तत् तत् यानी तो, न माने नहीं, तत् माने तो, न माने नहीं, जाने मतलब जान पा रहा हूं, नहीं जान रहा हूं कि सह माने वह, वह से किसको लिया जा रहा है? नल को। कह माने कौन, वह कौन, वह मतलब वह जो नल जो राजा था, उत्तर देश का राजा, कौन था वो आखिरकार? सुकृति, जो सुंदर कृत्य करने वाला यानी पुण्यात्मा। कौन वह पुण्यात्मा धर्मात्मा, कौन वह पुण्यवान, कौन वह पुण्यशाली। ठीक है, तत् माने तो, न माने नहीं, जाने जान पा रहा हूं, नहीं जान रहा हूं कि सह माने वह, कह कौन सुकृति पुण्यवान, तेन, तेन माने उस पथिक के द्वारा, तेन माने इस, उस, उस पथिक के द्वारा, तस्याह, तस्याह यानी उस कन्या के, उस कन्या के, कौन वह पुण्यवान उस कन्या के, पुरः माने सामने, पुरः माने सामने, विस्तरेण विस्तार से, विस्तार से, एवं माने ऐसे, ऐसे वर्णितः, ऐसे जो है वर्णित किया गया, ऐसे वर्णित किया किया गया कि श्रवणादेव सुनकर के ही, श्रवणात् माने सुनकर ही, वो कन्या ने जब उस राजा का वर्णन, नल का वर्णन सुना तो सुनकर ही, एवं माने ही, उस वो कन्या को क्या हो गया? उल्लास हो गया। क्या हो गया? उल्लसन। तो वही बता रहे हैं कि उल्लसत, उल्लसत माने उल्लास से, और बहुल माने अत्यधिक मात्रा में, पुलकांकुर जो उसके जो पुलक थे, रोए थे, वो अंकुर की तरह एकदम उठ खड़े हुए। उसके जो रोए थे, रोमांच, रोमांच कहते हैं ना, मतलब जो माने रोए हैं वो उठ खड़े हुए, इतना ज्यादा उसके अंदर उल्लास उत्पन्न हो गया, आनंद उत्पन्न हो गया। समझ में आया कि नहीं? उल्लसत, उल्लसत माने वो बाहर की तरफ निकलने लगे, ऐसा समझ लीजिए, मैंने आनंद से, उल्लास से।
आनंद उल्लासा, उल्लसत, उल्लास, उल्लास से, उल्लास माने आनंद, आनंद से, बहुल माने अत्यधिक, आनंद से अत्यधिक, पुलक, पुलक यानी रोए, रोम, तो वो जो रोम थे, रोमांकुर, रोम रूपी अंकुर, रोम रूपी अंकुर, जैसे जमीन में नहीं अंकुर निकल आते हैं, छोटे छोटे किल्ले निकल आते हैं, वृक्ष के जो प्रारंभिक रूप उसका अंकुर कहते हैं उसको। तो उल्लसत माने उल्लास आनंद से, बहुल माने अत्यधिक, पुलक माने जो रोए थे, रोए रूपी अंकुर वो उत्तंभित हो गए। क्या हो गए? उठ, उठ खड़े हुए, माने रोए, रोए जो है रो, रोमांच हो गया, उद्गम हो गया रोओं का, ठीक है। तो उससे क्या हुआ? तो उन रोम रूपी जब अंकुर उनके उत्तंभन से, उनके अंकुरों के रो, रोए उठ गए, तो अंकुरों के उठने से उत्तंभित माने उठ गया, उठ गया अंशुक, अंशुक यानी वस्त्र जिसका, उठ गया है वस्त्र जिसका। कल्पना करिए कि उसके शरीर के ऊपर जो कपड़ा पड़ा था वो कपड़ा भी फड़फड़ाने लगा, माने उठ गया। कैसे उठ गया? तो उसके रोए सारे खड़े हो गए, इतना रोमांच उत्पन्न हो गया। राजा नल का वर्णन सुनकर के उस राजकन्या के शरीर में इतना रोमांच उत्पन्न हो गया कि उसके जो वस्त्र थे वो उठ गए, फड़फड़ाने लगे, तो ऐसे रोए उठ गए। तो उल्लसत माने उल्लास से, आनंद से जब वो जो उसके रोम थे वो उल्लसत माने बाहर एकदम उठ खड़े हुए, तो ऐसे, और वो बहुल माने अत्यधिक पुलक माने रोम, उन रोम रूपी जो अंकुर थे वो जैसे अंकुर जमीन से उठते हैं वैसे ही उसके पुलक माने रोम रूपी, रोए रूपी जो अंकुर थे वो उत्तंभित हो गए, उठ गए। तो उन, उनके कारण, उन अंकुरों के उठने से, अंकुर के उठने, रोम रूपी अंकुरों के उठने से उत्तंभित माने उठ गया, अंशुक माने वस्त्र, उठ गया है वस्त्र जिसका। ऐसी, ऐसी उस कन्या के, ऐसे उस कन्या के पूरा माने सामने विस्तार से एवं रूप से वर्णित किया गया कि उसको सुनकर के ही उसके रोमांच उत्पन्न हो गया। ऐसा वह कौन सुकृति पुण्यवान था, वो नल ही था, जो उस तेन माने उस पथिक ने न जाने, पता नहीं चल पा रहा है कि किस माने इस पथिक, देखो एक पथिक तो राजा नल, एक पथिक क्या है राजा नल को बता रहा है, और एक पथिक जो है वो राज कन्या को बता रहा है, कन्या से वार्तालाप कर रहा है। तो तेन से ये वाला पथिक लेना है, और इस पथिक की बात किसने सुनी, इस पथिक ने सुनी और आकर के राजा नल को बताई कि ये पथिक राजकन्या के सामने किसका वर्णन कर रहा है, आखिरकार समझ नहीं पा रहा हूं मैं, बात समझ में आई कि नहीं। तो ये पथिक, ये पथिक कह रहा है कि मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि उस पथिक ने किस राजा का वर्णन कर दिया उस कन्या के सामने, और वो नल का ही वर्णन किया था, ठीक है।
चलो अब वही, अब अब ये पथिक राजा को जो बता रहा है, नल के सामने पथिक जो है वो कह रहा है कि और, च माने और, न माने नहीं, और मैं भी नहीं पूछ पाया, मयापि, मयापि माने मेरे द्वारा भी, मेरे द्वारा भी, मेरे द्वारा भी प्रश्नाग्रह कृतः, मेरे द्वारा भी प्रश्न का आग्रह नहीं किया गया, प्रश्न का आग्रह कृतः माने किया गया, मेरे द्वारा भी प्रश्न का आग्रह नहीं किया गया। क्या प्रश्न था कि विस्म, विस, क्यों नहीं किया गया? क्योंकि विस्मय विस्मृत विवेकेन, क्योंकि विस्मय से, आश्चर्य से, क्योंकि एक तो उस राजकन्या को देख लिया, उसी से महान आश्चर्य उत्पन्न हो गया कि कौन देवी भवानी उतर आई है कि लक्ष्मी जी उतर आई हैं, हजार आंखें क्यों नहीं मेरे मुख में बना दे रहा है विधाता, इतना आश्चर्य हो गया। और उसके बाद जो है उससे भी बड़े महान आश्चर्य नल का वर्णन राजकन्या के सामने वो पथिक कर दिया, उसको इस पथिक ने सुन लिया तो इससे भी आश्चर्य उसके अंदर आ गया। तो विस्मय माने आश्चर्य से, विस्मृत माने भूल गया है, भूल गया विवेक, विस्मृत माने भूल गया अथवा नष्ट हो गया, नष्ट हो गया है विवेक जिसका। विवेक किसे कहते हैं? विवेक कहते हैं जब सद और असद का, सही गलत का, या कहाँ क्या हो रहा है इस चीज का ज्ञान, अलग अलग करके ज्ञान। लेकिन जब उसका विस्मय के कारण आश्चर्य से विस्मृत हो गया, नष्ट हो गया है विवेक, विवेक माने चीजों को अलग करने की बुद्धि, वही नष्ट हो गई, तो विस्मृत हो गया है विवेक जिसका। ऐसा कौन? ऐसा हुआ जो पथिक मेरे द्वारा, पथिक कह रहा है कि मेरे द्वारा, क्योंकि मैं विस्मृत विवेक हो गया, मेरा विस्मय कारण विवेक विस्मृत हो गया, तो मैंने ऐसे मैंने ये भी नहीं पूछ पाया, ऐसा प्रश्न का आग्रह भी जो है कृता हमने किया गया, और न यहाँ जोड़ेंगे कि नहीं किया गया, मेरे द्वारा प्रश्न का आग्रह भी नहीं किया गया। क्या? कि का इयम, इयम माने यह, का माने कौन, यह कौन है, यह कन्या, कस्य इयम, यह किसकी, किसकी कन्या है, किसकी इयम माने यह कन्या है, कुत्र माने कहाँ जाएगी, अथवा कुतः माने कहाँ से आई है, कहाँ से आई, कहाँ जाएगी, ये वा मतलब अथवा, अथवा ये सारी बातें जो हैं इनको भी मैंने नहीं पूछ पाया कि कुतो वा प्रस्थिता, कहाँ जो है जाएगी, कहाँ से आई है और कहाँ जाएगी, कहाँ जाएगी। इति माने ऐसा, ऐसा प्रश्न का आग्रह, न माने नहीं, मयापि माने मेरे द्वारा भी कृतः किया गया, मेरे द्वारा भी ये प्रश्न नहीं कर पाया गया, क्योंकि मैं भी विस्मय से विस्मृत हो गया, मेरा विवेक, विवेक नष्ट हो गया, मेरा बुद्धि खत्म हो गई वहीं पर। तो का इयम, ये कौन है, किस, कस इयम, किसकी पुत्री है, कुत्र किधर जाएगी, कुतः प्रस्थिता, कहाँ से आई है, ये सारी बातें मेरे दिमाग से निकल गईं, तो मैंने भी ये सारा प्रश्न का आग्रह नहीं कर पाया। ठीक है, केवलम, केवल, अच्छा तो हुआ क्या भाई, किया क्या, वो बता रहे हैं कि केवलम, केवल, अदृष्ट पूर्व रूप, क्योंकि उस कन्या का जो रूप था वो पहले कभी देखा ही नहीं था, उस प्रकार का रूप देखा ही नहीं था। बात समझ में आई कि नहीं? तो अदृष्ट माने नहीं देखा, पूर्व रूप, पूर्व यानी पहले, नहीं देखा पहले रूप, पहले रूप यानी सुंदरता, पहले ऐसी सुंदरता नहीं देखी थी, पहले ऐसा रूप यानी सौंदर्य नहीं देखा था। तो इसलिए अतः उत्पन्न आकस्मिक, अतः उत्पन्न हो गया। क्या उत्पन्न हो गया? आकस्मिक माने अचानक कौतुक उत्पन्न हो गया। इसीलिए क्या हो गया? बहुत कौतुक उत्पन्न हो गया, यानी कौतुक माने जिज्ञासा उत्पन्न हो गई, या बहुत ज्यादा जो है माने कह सकते हैं कि कौतूहल, उत्सुकता आ गई, उत उत्सुकता उत्पन्न हो गई। समझ आया कि नहीं? केवलम माने केवल, हुआ क्या केवल, तो वो बता रहे हैं कि अदृष्ट पूर्व रूप, अदृष्ट माने नहीं देखा था, पूर्व माने पहले, रूप माने ऐसा रूप, ऐसा सुंदरता, ऐसा स्वरूप पहले कभी देखा ही नहीं था, अतः इसीलिए उत्पन्न हो गई है आकस्मिक अचानक कौतुक यानी उत्सुकता उत्पन्न हो गई, उत्पन्न हो गई है आकस्मिक अचानक कौतुक उत्सुकता उत्पन्न हो गई। बात समझ में कि नहीं? और उस उत्सुकता, वो सामान्य उत्सुकता नहीं, उस उत्सुकता का अतिरेक, ये और इधर लगा है, अतिरेक माने अधिकता। क्या अधिकता? कितनी अधिकता? असीम अधिकता, जिसकी कोई सीमा ही नहीं है, ऐसी अतिरेक उत्पन्न हो गया, अत्यधिक जो है उत्सुकता उत्पन्न हो गई। और जिससे, उस अधिकता से क्या हुआ? अस्तमित समस्त अन्य व्यापार, अन्य माने समस्त माने सभी, अस्तमित माने खत्म हो गए, खत्म हो गए, अस्तमित माने वो होता है अस्तंगत हो गए, माने अस्त, अस्त हो गए, अस्त हो गए मतलब लुप्त हो गए, छिप गए। तो अधिकता से खत्म हो गए सभी अन्य व्यापार माने क्रियाएं, अन्य सारी जो क्रियाएं थीं वो खत्म हो गईं, और सारे जो भी कार्य थे सब खत्म हो गए, सारा दिमाग ही बंद हो गया। पूछते कैसे कि कहाँ की रहने वाली है, किधर जाएगी, किसकी पुत्री है, कुछ भी पूछ ही नहीं पाया। बात समझ में आई कि नहीं? अस्तमित माने अस्त, अस्त मतलब होता है जैसे सूर्य अस्त हो जाता है ना, अस्तम इतः, इत माने होता है ई धातु गति अर्थ में है, इत मतलब होता है गत, अस्तंगत कहते हैं ना कोपी अस्तंगतः दिवंगतः, जैसे कोई स्वर्गलोक चला जाता है स्वर्गंगतः दिवंगतः, वैसे अस्तंगतः अस्त हो गया। सारे जो अन्य समस्त सारे अन्य जो व्यापार थे, क्रियाएं थी, कार्य थे, सब अस्तमित हो गए, अस्तंगत हो गए। क्यों? क्योंकि उसका ऐसा पूर्व में न देखा गया जो रूप उसको देख करके उत्पन्न, जो अचानक उत्पन्न हो गया, क्या आकस्मिक कौतुक उत्पन्न हुआ, उत्सुकता उत्पन्न हुई, उसके उत्सुकता के अतिरेक अधिकता से कोई सीमा नहीं थी, इतनी उत्सुकता उत्पन्न हो गई, इसलिए सारे अन्य व्यापार ही लुप्त हो गए, अस्तंगत हो गए, अस्त को इत मने प्राप्त हो गए।
ठीक है, खत्म हो गए, लुप्त हो गए समस्त अन्य व्यापार, अन्य क्रियाएं। तो इस ऐसी क्रियाओं वाला, क्रियाओं क्रियाओं वाला कौन, मैं, ये पथिक कह रहा है, क्रियाओं वाला मैं पथिक एकाग्रतया, एकदम पूरा जो है एकाग्र, उसी में मात्र ध्यान लगा करके, ठीक है, एकाग्र होकर, एकाग्र, एकाग्र चित्त होकर, यानी उसी में ध्यान लगा करके, ग्रह निरुद्धेन इव, ऐसा लग रहा है जैसे मुझे क्या कर लिया हो, भयंकर ग्रहों ने निरुद्ध माने बांध लिया हो। समझ आया कि नहीं? ऐसा लग रहा है जैसे ग्रहों ने, जो बड़े बड़े भयंकर नहीं राक्षस असुर होते हैं, उन सब ग्रहों ने मुझे जकड़ लिया हो। ग्रहों के द्वारा निरुद्ध, निरुद्ध यानी कि बांधा गया, बांधा गया, ग्रहों के द्वारा बांधा गया, इव माने मानो, और अंधेन इव माने मानो मैं अंधा हो गया, दिखना बंद, अंधे की तरह, अंधे की, अंधे की तरह, इव माने की तरह, अंधे के समान हो गया, मूक हो गया, माने आंखों को दिखना बंद हो गया और वाणी का बोलना बंद हो गया। समझ आया कि नहीं? मूक मतलब होता है गूंगा, जो बोल ना सके, तो गूंगे की तरह, मैं गूंगे की तरह हो गया। मूर्छितेन इव, मूर्छित हो गया, चेतना चली गई, मूर्छित की तरह। मूर्छित आप लोग समझते ही हैं, मूर्छित की, मूर्छित की तरह हो गया। विष विघूर्णितेन इव, जैसे लग रहा है जहर दे दिया गया हो, जहर से, जहर से विघूर्णित माने पागल की तरह, जहर से पागल की तरह। और स्तोभ स्तंभितेन इव, स्तोभ के द्वारा, स्तोभ के द्वारा स्तंभित हो गया। स्तोभ मतलब होता है एक, मतलब न हिल सकना, तो एकदम क्रिया रहित, न हिल सकना, एकदम जैसे नहीं, स्तोभ माने एकदम व्यर्थ, मतलब कतई एकदम चल ही नहीं पा रहा है, तो न हिल, न हिल सकना, उसी को स्तोभ कहते हैं। तो उस स्तोभ से, स्तोभ से स्तंभित की तरह, स्तंभित माने भी वही है, माने स्तोभ से स्तंभित की तरह है, स्तंभित माने भी एकदम खंभे की तरह, खंभे की, खंभे की तरह, न हिल सकना, जैसे खंभा नहीं हिलता है ना, तो उसी स्तोभ माने न हिल सकना, इसी ऐसी स्थिति से स्तंभित हो गया, खंभे की तरह हो गया। और गतायाम अपि तस्याम, गत माने तस्याम माने उस कन्या के, उस कन्या के गतायाम माने जाने पर भी, जाने पर भी, तेन माने उस अध्वनीनेन, उस अध्वनीनेन माने उस यात्री के साथ, अध्वनीन कहते हैं यात्री को, पथिक को, उस यात्री के सह माने साथ। वो कन्या चली गई, लेकिन मैं उस यात्री के साथ तत्रैव न्यग्रोध तरुतले, तत्रैव माने वहां, वहां ही न्यग्रोध वृक्ष के नीचे यानी बरगद के, तरु यानी वृक्ष के, तले माने नीचे, सुचिरम आसितम आसीत, सुचिरम माने देर तक, आसितम माने बैठा, आसीत माने रहा। मैं वहां उसी के साथ में एकदम माने मूर्छित के जैसा, जिसकी वाक शक्ति चली गई हो, माने सारी सारी क्रियाएं ही जिसकी बंद हो गई, उस प्रकार से विस्मय से, आश्चर्य से जिसका विवेक नष्ट हो गया है, इस प्रकार से उस कन्या के चले जाने के बाद भी उस अध्वनिन यात्री के साथ तत्र वहां ही निग्रोध तरुतले बरगद के वृक्ष के नीचे सुचिरम देर काल तक आसितम माने बैठा, आसीत माने था, उसके साथ ही बैठा था यानी बैठा रहा। ठीक है। तत्, तत् माने तो, आयुष्मन हे दीर्घजीवी, आयुष्मन का मतलब क्या है, हे दीर्घजीविन, ठीक है, आयुष्मन आयु संपन्न हे दीर्घजीवी, एस माने यह, कथितः, कथितः माने कह दिया, यह कह दिया, स्व माने अपना, वृत्तांत माने समाचार, मैंने अपना समाचार, अपनी कथा आपको बता दी। बात समझ में आई कि नहीं? और यही बता रहा है कि तत् माने तो आयुष्मान ही आयुष्मान, एस माने यह कथितः कह दिया, स्ववृत्तांत अपना वृत्तांत मैंने कह दिया। अब आप अपना बताइए, चलो अपना ना बताइए। और मैंने इधर आपको देख लिया, उधर उस कन्या को देख लिया जो कन्या सबसे सुंदर है, और इधर आपको देख लिया क्योंकि आप इधर यहाँ पुरुषों में सबसे सुंदर हैं। तो अब मुझे देखना जो था वो देख लिया, अब मैं अपने देश चलता हूँ। वही पथिक कह रहा है कि तस्याम दिशि, तस्याम माने उस, दिशि माने दिशा में, उस दिशा में, उस दिशा में मतलब दक्षिण दिशा में, दक्षिण दिशा में तया माने उस, उस कन्या, उस कन्या को दृष्टेन माने देखकर, और वो कन्या कैसी है तो सकल जगत ज्योत्सनया, वो संपूर्ण संपूर्ण जगत की ज्योत्सना है, चांदनी है। संपूर्ण जगत की चांदनी है, संपूर्ण जगत उसी के प्रकाश से प्रकाशित होता है। इतनी शोभा सौंदर्यशालिनी है वो, सकल संपूर्ण जगत की वो क्या है, ज्योत्सना है, चांदनी है। और अस्मिन अपि देश से, अस्मिन माने इस, अपि माने भी, अब यहाँ भी को अंतिम में जोड़ेंगे, इस देश में भी, इस देश में भी, इस देश में भी तोया माने तुमको देख लिया, इस देश में तुमको दृष्टेन देख करके, अच्छा तुम कैसे हो, तो निःशेष जन नयन कुमुद इंदु हो। तुम कैसे हो, तो निःशेष जन, निःशेष यानी जितने भी लोग हैं, ठीक है, निःशेष यानी सम, संपूर्ण, जन माने लोग, संपूर्ण लोग, सभी लोगों के, सभी लोगों के नयन, नयन रूपी जो कुमुद है उस कुमुद के तुम इंदु हो। सभी लोगों के नयन रूपी जो कुमुद का फूल है उसके तुम क्या हो, इंदु यानी चंद्रमा हो। चंद्र, चंद्रमा मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि सब लोगों की आंखें तो नए कुमुद का फूल हैं और तुम उनके लिए चंद्रमा हो। अब चंद्रमा को देख करके कुमुद का फूल खिल जाता है, तो उसी प्रकार से तुमको देख करके सब लोगों की आंखें खिल जाती हैं। तो इसलिए निःशेष संपूर्ण लोगों के अगर नयन मने आंखें जो हैं वो कुमुद हैं, तो तुम उनके चंद्रमा हो। जैसे चंद्रमा से कुमुद खिलता है वैसे ही तुमको देख के लोगों की आंखें खिल जाती हैं, ठीक है, प्रसन्नता से भर जाती हैं, हर्षयुक्त हो जाती हैं। तो निश्चय सब लोगों के नयन रूपी कुमुद के तुम इंदु चंद्रमा हो। ऐसे तोया तुमको दृष्टे न देख करके, दृष्टम यद द्रष्टव्यम, यत माने जो, द्रष्टव्य माने, यत माने जो, द्रष्टव्य माने देखने योग्य, जो देखने योग्य था वो दृष्टम माने देख लिया, जो देखने योग्य था वो देख लिया। मैं माने मेरा, चौ माने और, और मेरा अभूत माने हो गया, और मेरा हो गया, क्या हो गया, कहा जन्म, मेरा जो जन्म था वो श्लाघ्य हो गया, श्लाघ्य यानी सफल हो गया, मेरा जन्म सफल हो गया, मेरा जन्म प्रशंसनीय हो गया। क्योंकि मेरा जन्म प्रशंसनीय हो गया, क्योंकि मैंने दो सुंदर तत्वों को देख लिया, उधर उस कन्या को, इधर तुमको। और जाते कृतार्थे चक्षुषी, मेरे चक्षुषी माने दोनों आंख द्विवचन है, मेरी आंखें जो हैं वो क्या हो गई, कृतार्थ हो गई। कृतार्थ कहते हैं ना, धन्य हो गई। मेरी आंखें जो है धन्य हो गई, धन्य जाते हो गई। मेरी आंखें धन्य हो गई, मेरे परिभ्रमण का परि यानी चारों ओर, मेरे चारों चारों ओर भ्रमण माने घूमने का, चारों ओर घूमने का प्रयास, चारों ओर घूमने का प्रयास क्या हो गया? सफल हो गया। चारों ओर घूमने का जो प्रयास था सफल संपन्न माने होता है, हो गया। मेरा चारों ओर घूमने का प्रयास, परि परि माने चारों ओर भ्रमण माने घूमने का प्रयास सफल संपन्न हो गया, सफल हो गया। समझ में आ गया कि नहीं? तद इदानीम किम अन्यत, तत् माने तो चारों ओर घूमने का प्रयास क्या हो गया? सफल हो गया। तत् माने तो, इदानीम माने अब, तो अब किम माने क्या, अन्यत माने अन्य, तो अब अन्य क्या, अन्य क्या शेष रहा, तो अब अन्य क्या शेष रह गया। ठीक है, अन्य क्या शेष रह गया, अब अन्य क्या शेष रह गया, अब तो कुछ भी देखने योग्य है ही नहीं, सबसे सुंदर चीजों को तो देख ही लिया। तत् माने तो इदानीम, अब किम माने क्या, अन्यत माने अन्य शेष रह गया, अब कुछ भी शेष नहीं बचा है। अनुमन्यस्व, अनुमति दीजिए, अनुमन्यस्व माने अनुमति दीजिए, आज्ञा दीजिए, आज्ञा, आज्ञा दीजिए। स्व माने अपने, विषय माने देश को, अपने देश को, गमना माने जाने की, अपने देश को जाने की आज्ञा, मां माने मुझे। तो अब आज्ञा दीजिए, स्व माने अपने, विषय माने देश को, गमनाए जाने की, मां मुझको, अनुमन्य स्वाज्ञा दीजिए, इत माने ऐसा, अभिधाय माने कहकर, बेरंसीत माने विराम ले लिया, चुप हो गया, विराम लिया, विराम यानी चुप हो गया। ठीक है, समझ आ गया कि नहीं? तो अनुमन्य स्वाज्ञा दीजिए, मां मतलब मुझको, स्व माने अपने, विषय देश को, गमनाए जाने की, इति माने ऐसा, अभिधाय कहकर के, विरंसित यानी विराम ले लिया उसने, वो चुप हो गया। राजा अपि, राजा ने भी, राजा ने भी, राजा नल ने भी, एतद माने यह, आकर्ण माने सुनकर के, राजा नल ने भी यह सुनकर के चिंतितवान माने विचार किया। राजा नल ने भी, राजा ने भी, अपि माने भी, एतद माने यह आकर्ण सुनकर के चिंतितवान विचार किया। क्या राजा ने विचार किया? क्योंकि देखो राजा समझ तो गया कि जो वहां पर वर्णन किया गया था उस कन्या के सामने जो किसी उत्तर देश के पथिक के द्वारा, वो मेरा ही वर्णन किया गया था, तो वो कन्या मेरे ऊपर अब आकृष्ट हो गई है, यानी अब मेरा, मेरी पत्नी वो बन सकती है। तो राजा के मन में जो है लड्डू फूटने लगे।
तो अब राजा विचार करने लगा, वही उसका मन जो है अब उसकी तरफ खींचने लगा है, आकर आकर्षित राजा हो गया। तो राजा वही जो है मन में अपने सोच रहा है, कह रहा है कि स्त्री माणिक्य महाकरः स विषय, स्व माने वह, विषय माने जो देश है, विषय माने वह जो देश है वो क्या है, स्त्री माणिक्य महाकरः। ठीक है, अब राजा यहाँ से मन में अपनी क्या करता है, चिंता करता है। तो हम इसको कह सकते हैं राजा की हालत खराब, माने राजा की चिंता, राजा की चिंता, राजा के मन में मन जो है झुकने लगा है। अब इसी चीज को यहाँ बता रहे हैं कि सह माने वह, ये राजा मन में सोच रहा है अपने कि सह विषय माने वह जो देश है वह स्त्री माणिक्य महाकरः, वह स्त्री रूपी माणिक्य माने रत्नों का, महा माने महान विशाल, आकर माने खान है, समुद्र है। बात समझ में आ गई कि नहीं? महान क्या है, वो खान है, समुद्र है। स्त्री रूपी माणिक्य माने रत्नों का महान विशाल आकर है, खान है, समुद्र है, सह माने वह विषय देश, वहां पर रत्न पाए जाते हैं, स्त्री रूपी माणिक्य यानी रत्न पाए जाते हैं। ठीक है, रमणी रूपी रत्न वहां पर पाए जाते हैं। कहते हैं हो सकता है कि यह जो पथिक आया है यह झूठ बोल रहा हो, तो कहते हैं ऐसी बात नहीं है। अपि अयम, अयम माने यह, पांथोपि यह यात्री भी, तथ्यवाक, तथ्य माने सत्य, वाक सत्यवाणी वाला है, सत्य है वाक जिसकी, तो सत्य बोलने वाला, सत्य, सत्य है वाक वाणी जिसकी, तो वो सत्य बोलने, सत्य बोलने वाला। ठीक है, अयम माने यह, पांथोपि यह यात्री भी, तथ्यवाक, तथ्य यानी सत्य को वाक माने बोलने वाला है। ठीक है, यह तथ्य माने सत्य को वाक माने बोलने वाला, अयम पांथा या यात्री भी सत्य बोलने वाला है। कहते हैं व्यापारोपि विधेर विचित्र रचना, समझ आ गया कि नहीं? पांथोपि यात्री भी, अयम माने यह यात्री भी, तथ्य माने सत्य को वाक माने बोलने वाला है, और व्यापारोपि विधेय, विधेय माने विधि का, ठीक है, विधि यानी कि विधाता का, विधाता ब्रह्मा का व्यापार भी, ब्रह्मा का व्यापार भी यानी क्रिया भी, ब्रह्मा का, ब्रह्मा की जो व्यापार माने क्रिया है, क्रिया भी विचित्र रचना, विचित्र रचना वाली है। ब्रह्मा की जो क्रिया है वो भी क्या है, विचित्र रचना वाली है। ब्रह्मा की जो क्रिया व्यापार है वो भी विचित्र रचना वाली है। ब्रह्मा भी बड़ी अद्भुत अद्भुत आश्चर्य युक्त चीजों को पैदा कर देता है, तो हो सकता है उसने ऐसी स्त्री को बना दिया हो मेरे लिए। तो विधेय माने ब्रह्म, जो विधाता ब्रह्मा है उसका व्यापार भी, क्रिया भी विचित्र रचना वाली है, ठीक है। तत्, तत् माने तो अद्भुत रचनाएं हैं उसमें, आश्चर्य करने वाली रचनाएं हैं। तत् माने तो, किम माने क्या, न माने नहीं, संभाव्यते माने हो सकता है, तो क्या नहीं हो सकता, यानी सब कुछ हो सकता है। बात समझ में आई कि नहीं? क्या संभव नहीं है, सब कुछ संभव हो सकता है। बात समझ में आई इतनी आ गई कि नहीं? किंतु ठीक है तो होता रहे, किंतु माने परंतु, किंतु आश्चर्यम, किंतु बड़े आश्चर्य की बात तो ये है, आश्चर्य माने किंतु आश्चर्य की बात तो ये है कि अदृष्ट रूप विभवोपि माने अदृष्ट, देखो यहां विभवोपि है, विभवापि पाठ है, कई जगह क्या है विभवोपि है, कई जगह विभवापि है। तो हम विभवापि और विभवोपि देखो दोनों पक्ष में घट सकता है, तो कोई समस्या नहीं है कि अ माने नहीं, दृष्ट माने देखा है, रूप यानी सौंदर्य, सौंदर्य का वैभव, सौंदर्य का वैभव, उसके सौंदर्य की संपत्ति कितनी है उसके पास, सुंदरता रूपी सौंदर्य रूपी संपत्ति, सौंदर्य रूपी वैभव उसके पास कितना है ये मुझे अभी नहीं पता है। तो अदृष्टम, अ माने नहीं, दृष्ट माने देखा है, नहीं देखा है रूप यानी सौंदर्य का वैभव यानी संपत्ति, जिसकी, जिसकी रूप वैभव संपत्ति मैंने नहीं देखी है, रूप यानी सौंदर्य के वैभव यानी संपत्ति मैंने नहीं देखी है अभी तक, फिर भी अपि माने भी, फिर भी आकर्ण माना माने सुनाई, सु, सुनकर के, सुनकर, आकर्ण माना का मतलब क्या है, जो सुनी जाती हुई, सती माने माने हुई का अर्थ निकलेगा। आकर्ण माना मतलब होगा फिर सुनी जाती, सुनी जाती, सती का मतलब होगा हुई, सुनी जाती हुई वह कन्या, वह जो राजकन्या है, वह जब कांता, जब वो मैं विचार करता हूं कि वो कांता है, क्या है, वो बहुत रमणीय है, वो कांता है, वो सुंदर है और मेरी पत्नी हो सकती है, ऐसा जहां मेरे मन में आता है तो तुरंत जो मेरा मन है वो नामनैव निम्नम कुरुते उन्नत चेतसोपि, यद्यपि मैं कैसा हूं, उन्नत चित्त वाला, उदात्त मन वाला व्यक्ति हूं, अर्थात प्रशस्त मन है मेरा, मेरा मन बहुत जल्दी इधर उधर भटकता नहीं है। बात समझ में आई कि नहीं? तो उन्नत, उन्नत यानी उदात्त, उत्तम, प्रशंस, प्रशस्त, प्रशंसनीय चित्त यानी मन, प्रशंसनीय मन वाला, मन वाले, अपि माने भी, प्रशंसनीय मन वाले भी मेरे, प्रशंसनीय मन वाले भी मेरे मन को, मेरे मन को, प्रशंसनीय मन है मेरा, फिर भी मेरे मन को नाम नैव, नाम से ही, अपने नाम से ही, वो जो कांता है ना, वो सुंदर है, वो कन्या अपने नाम से ही, यही नाम केवल कांता, जहां मैं सोचता हूं कि वो मेरी कांता हो सकती है, प्रिया हो सकती है, इतने मात्र से ही, नामना एवं अपने नाम से ही, नामना मने नाम से, एवं मने ही, निम्नम मने नीचा कर देती है, वो मेरे मन को नीचा कुर्ते मने करती है, वो मेरे मन को नीचा कर देती है। बात समझ में आई कि नहीं? तो यहां पर क्या है कि सह विषय वह देश स्त्री माणिक्य महाकरह, स्त्री रूपी रत्नों का महान खान है, और पांथोपेयम तथ्यवाग, यह जो पांथ पथिक आया है ये भी तथ्य सत्य बोलने वाला है। व्यापारोपि विधिर विचित्र रचना, विधि यानी विधाता ब्रह्मा का जो व्यापार है वो भी विचित्र रचना वाला है। व्यापारोपि जो क्रियाएं हैं वो विचित्र रचना वाली क्रियाएं, क्योंकि अद्भुत रचना विधि में ब्रह्मा कर सकता है। तत् माने तो किम न संभाव्यते, क्या संभव नहीं है। किंतु किंतु बड़े आश्चर्य की बात तो यह है कि अदृष्ट रूप विभवापि, जिसका रूप यानी सौंदर्य का विभव यानी संपत्ति मैंने अभी तक अदृष्ट नहीं देखी है, अथवा अगर यहाँ विभवो भी पाठ है तो राजा का विशेषण हो जाएगा कि जिस राजा ने अभी तक उस कन्या के रूप और वैभव को नहीं देखा है, ऐसे वह कन्या आकर्ण माना सुनी जाती हुई, केवल सुनकर के ही, जिसको अभी तक देखा तक नहीं है, नाम भी सही से पता नहीं है, तो ऐसी कन्या आकर्ण माना से केवल सुनी जाती हुई सती मने हुई वह कन्या कांता, जब उसको लगता है मेरी कांता प्रिया पत्नी बन सकती है, सुंदर है वो, तो इति उन्नत चेतसोपि, मेरे उन्नत चित्त वाले मैं हूँ, फिर भी मेरे मन को नामना एवं अपने नाम से ही निम्न नीचा कुर्ते कर देती है, यानी मेरे मन को अधीर कर देती है, धैर्य उसका खींच लेती है और अपनी तरफ उसको अप, अप मेरे मन को खींच लेती है, आकर्षित कर लेती है और मेरे धैर्य को नष्ट कर देती है। बात समझ में आ गई कि नहीं? चलिए, तो ये समझ में आ गया कि नहीं? यहां पर छंद की बात करें अगर, तो शार्दूल विक्रीडित छंद है जो कि आपको पता ही है। और अगर अलंकार की बात करें तो यहाँ विभावना है। क्या है यहाँ? और विभावना अलंकार आपको पता है कहाँ होता है? तो जब माने कारण नहीं है और फिर भी कार्य हो जा रहा है, कारण नहीं है जहां पर कारण नहीं है, कारणम बिना कारणोत्पत्ति, तो कारण यहाँ नहीं है। क्यों? क्योंकि उसको देखा नहीं है, केवल सुना है, <coughs> क्या पता हो ना हो। लेकिन राजा बस सुनकर के भी लगा रहा है अनुमान कि अच्छा होगी ही, क्योंकि वो देश भी वैसा है, ये पथिक भी वैसा है, ब्रह्मा भी कर ही सकता है ऐसा काम। देखा नहीं अभी तक, केवल सुनकर के ही उसके मन में लड्डू फूट रहे हैं। तो फिर भी जो है अब मन उसका अधीर हो रहा है, मन जो है धैर्य छोड़ दे रहा है। तो इससे समझ में आ रहा है यहाँ पर मन नीचा निम्न हो जा रहा है। तो यहाँ पर विभावना अलंकार है, कारण नहीं है फिर भी यहाँ कार्य होने लगा है। तथा ही कैसे हो रहा है तो वो भी जो है बता रहे हैं उसी बात को। तथा ही शब्द का मतलब होता है कि जो कहा है उसी को और अधिक और अधिक स्पष्ट करना, जो कहा है उसी को और अधिक स्पष्ट करना, उसी को क्या कहते हैं? तथा ही। तथा ही माने क्या है? जो कहा है उसी को और अधिक स्पष्ट करने को ही क्या कहते हैं? तथा ही कहते हैं। ठीक है, तो देखते हैं कि नो नेत्रांजलिना निपीतमसकृत तस्याः स्वरूपामृतम नो नामान्वय पल्लवोपि च मया कर्णावतंसीकृतः चित्रं चुंबति चुंबकास्मकमयो यद यद्वद् यद्वत् यद्वद् बलात् दूरतः तद्वत् तर्जित धैर्य में तदपि मे तस्यां मनोधावती। बता रहे हैं कि तथा ही, तथा ही करके उस चीज को स्पष्ट कर रहे हैं कि नो, नो माने नहीं, नेत्रांजलिना मैंने नेत्र रूपी अंजलि के द्वारा अभी तक उसके स्वरूप रूपी अमृत का पान नहीं किया। लोग करते हैं ना, अपनी अंजलि से जल का पान करते थे, तो वही जो है उसके स्वरूप रूपी अमृत, अमृत जल का मैंने उसका जो स्वरूप है, सौंदर्य है, उसका स्वरूप यानी सौंदर्य, उसके सौंदर्य रूपी अमृत का, सौंदर्य रूपी अमृत का, सौंदर्यामृत का, सौंदर्य रूपी अमृत का, तस्याह माने उसके, उस राजकन्या के स्वरूप यानी सौंदर्य रूपी अमृत का असकृत, असकृत माने बहुत बार, सकृत माने होता है एक बार, असकृत माने बहुत बार, उसके सौंदर्य रूपी अमृत का नो माने नहीं, निपीतम माने पान किया, पान किया। मैंने उसके सौंदर्य रूपी अमृत को बहुत बार, असकृत माने बहुत बार, तस्या उस राजकन्या के स्वरूप माने सौंदर्य रूपी अमृत का मैंने निपीतम माने पान, नो माने नहीं किया है, नहीं पिया, नहीं पिया है। किस किसके द्वारा? अपनी नेत्र रूपी अंजलि के द्वारा, अपनी आंख रूपी अंजलि से। लोग क्या करते हैं, अंजलि से जल पीते हैं। राजा कहता है उसका सौंदर्य अमृत है और उसको मैंने अपनी आंख रूपी अंजलि के द्वारा अभी तक मैंने उसको बहुत बार क्या, एक बार भी नहीं पिया। यहाँ तो जो है बहुत बार नहीं पिया। जब तक बहुत बार ना पिए तब तक मेरा मन उसके प्रति कैसे खींच सकता है? एक बार देखने से तो खींच ही नहीं सकता, बहुत बार देखना पड़ेगा। और वही राजा विचार कर रहा है कि नहीं, नेत्रांजलिना नेत्रांख रूपी अंजलि के द्वारा निपीतम मैंने पान किया है, पिया है, अस्कृत मैंने बहुत बार तस्याह उसका स्वरूप रूपी सौंदर्य रूपी अमृत मैंने बहुत बार नहीं पिया। नो नो माने नहीं, और क्या नहीं किया? तो नाम रूपी उसका जो नाम है, उसका जो <clears throat> नाम रूपी, अच्छा नो नाम, यहाँ नाम, नाम को क्या करते हैं, नाम माने ये एक अव्यय है, इसको हटा देते हैं, माने अर्थ नहीं है इसका। नो नाम, नो नाम तो नो नहीं ही, अथवा ये कर सकते हैं नाम का अर्थ कर देंगे नहीं ही। अन्वय पल्लवोपि चमया कर्णावतंसी करता, माने उस, उसका जो अन्वय है, अन्वय कहते हैं वंश को, उसका जो वंश है, उसका जो कुल है, खानदान है, वो उसको भी मैंने कुल रूपी वंश रूपी, पल्लव कहते हैं पत्ता, उस वंश रूपी पत्ते को, पत्ते को भी च मने और मया माने मेरे द्वारा, अथवा मैंने अर्थ करेंगे हम इसका तृतीया में भी मेरे द्वारा ना करके मैंने, कर्णावतंसी कृतः, मैंने कान का अवतंस बनाया, मैंने कान का अवतंस, मैंने कान का अवतंस कहते हैं आभूषण। क्या? कान का अवतंस माने आभूषण, आभूषण किया माने बनाया। ठीक है, तो वही बता रहे हैं कि नो माने नहीं, नाम माने ही, नहीं ही, और अथवा नाम को अन्वय में भी जोड़ सकते हैं कि उसका नाम प्लस वंश, इन दोनों नाम और वंश रूपी पत्तों को मैंने अपने कर्णावतंसी नो कृता, मैंने अपना कान का अवतंस भी मया माने मैंने कर्ण का कान का आभूषण भी नहीं बनाया। तात्पर्य क्या है? तात्पर्य यह है कि कान में देखो, कान में पत्ते लगाते थे लोग सजाने के लिए, कान में लगाते थे, और राजा के कान में अभी तक उसका नाम भी नहीं पड़ा है, उसके वंश का नाम भी नहीं पड़ा। उसका जो वंश है, अन्वय माने होता है वंश, कुल, परंपरा, खानदान, वो भी नहीं उसको राजा को पता है अभी तक कि है कौन भाई, किधर से है, शत्रु की तो नहीं है या फिर योग्य है कि नहीं है उसका पाणी ग्रहण करने के योग्य, उसका नाम क्या है अभी नाम भी नहीं पता, उसका कुल भी नहीं पता। तो वही राजा विचार कर रहा है कि उसके नाम और कुल रूपी पत्ते को, उसको पत्ता कह दिया और उसको अपने कान में नहीं डाला ना, अभी कान में नहीं पड़ा है तो कान में वो पत्ता रूपी अलंकार माने पत्ता जो होता है वो अलंकार अलंकार के लिए स्त्रियां कान में लगाती थी। तो राजा कह रहा है कि मैंने अपने कान में उसके पत्ते रूप पत्ते को, मैंने किम किम रूप पत्ते को, तो नाम और वंश रूपी पत्ते को मैंने कान में अलंकार के रूप में नहीं लगाया है। ठीक है, वही बता रहे हैं कि सजाने के लिए अपने मेरे कान, मतलब कान की शोभा बढ़ जाती है अगर उसका नाम और उसका वंश जो है मेरे कान में पड़ जाता तो, लेकिन ऐसा नहीं हुआ अभी। तो नो माने नहीं, नाम और अन्वय माने वंश, अथवा नाम का अर्थ ही ले लो तो केवल वंश अर्थ लेंगे, अथवा नाम और अन्वय दोनों ले लो तो नाम और वंश रूपी जो उसका कुल रूपी पल्लव पत्ता है वो भी अभी मेरे कान में आभूषण नहीं बना करके मेरी कान की शोभा नहीं बढ़ाया है। बात समझ में कि नहीं? मैं मैंने जो है उसको कान का आभूषण अभी नहीं बनाया है। और चित्रम, चित्रम का अर्थ क्या है? बड़े आश्चर्य की बात है। चित्रम माने क्या है? आश्चर्य, आश्चर्य की बात है, बड़ी विचित्र बात है। क्या है? क्या विचित्र बात है कि फिर भी चुंबत, चुंबत मैंने खींच रहा, खींच रहा, खींचता है, खींचता है। कौन खींचता है? कहते हैं चुंबकास्मकम। जैसे चुंबक का पत्थर नहीं होता है क्या, चुंबक का जो अस्मक होता है, चुंबकीय जो पत्थर होता है, वो पत्थर अयह, अयह माने लोहे को, चुंबक का पत्थर जो है लोहे को जिस प्रकार से यदवत, यदवत माने होता है जैसे, बलात् माने, बलात् माने जबरदस्ती, बलात् माने क्या होता है? जबरदस्ती, जबरदस्ती, दूरता माने दूर से, दूर से ही, जैसे जबरदस्ती दूर से ही क्या करता है, यदवत यानी जैसे, बलात् जबरदस्ती, बलपूर्वक, हठात, दूरता माने दूर से ही, चुंबकास्मकम माने चुंबक का पत्थर, अस्मक माने पत्थर, चुंबक माने चुंबक का, अस्मक माने पत्थर, अयह माने लोहे को, अयह माने लोहे को, यदवत माने जैसे, बलात् जबरदस्ती दूर से ही, चुंबक माने खींच लेता है, उसी प्रकार से ये बड़ी चित्रम माने आश्चर्य की बात है कि तद्वत, तद्वत माने वैसे ही, तद्वत, तद्वत माने वैसे ही, वैसे ही मे मनः मेरा मन, वैसे ही मेरा मन, कैसा मेरा मन? तो तर्जित धैर्यम, जिसने धैर्य को त्याग दिया है, जिसने मेरे मन में जो धैर्य था, क्योंकि राजा का चित्त उदात्त था, जल्दी किसी के प्रति भी आकृष्ट राजा नहीं होता था, लेकिन उसकी जो धैर्य, उसका जो धैर्य था, उसके जो गांभीर्य था, उस धैर्य को तर्जित माने जिसने नष्ट कर दिया। क्या?
नष्ट कर दिया, नष्ट हो गया है, नष्ट नष्ट हो गया अथवा छोड़ दिया। तर्जित माने छोड़ दिया। मन ने, इसका जो राजा का मन है वो मन, उसने धैर्य को तर्जित यानी नष्ट कर दिया है या छोड़ दिया है, छोड़ दिया है, नष्ट हो गया है धैर्य जिसका, ऐसे धैर्य वाला। धैर्य मतलब खत्म हो गया, तर्जित हो गया, नष्ट निषिद्ध हो गया, दूर हो गया, तिरस्कृत हो गया धैर्य, धैर्य रहा ही नहीं मन में, मन ने धैर्य को त्याग दिया। तो तर्जित माने त्याग दिया गया है धैर्य जिसका, गंभीरता मन की हट गई। और ऐसा एत, ऐसा एतदपि मे मनः तस्याम उसमें धावती दौड़ रहा है। स्पष्ट है। एतद माने यह, अपि माने भी, में मेरा, तस्याम उसमें, मनः मन दौड़ रहा है। ठीक है, माने ऐसी स्थिति, मेरा मतलब यद्यपि धैर्य मेरे मन में बहुत था, लेकिन फिर भी वो क्या हो गया, नष्ट हो गया है। और वह तस्याम उसमें मन जो है धावती दौड़ रहा है, उसके प्रति खींचा चला जा रहा है, खींचा चला जा रहा है। ठीक है, उसके प्रति दौड़ रहा है, खींचा चला जा रहा है। बात स्पष्ट हो गई कि नहीं? ठीक है, तो इस पाठ को यहीं तक रहने देते हैं। कुछ अंश और भी बचा है, इसको हम लोग अगले पाठ में देख लेंगे। सर्वेभ्यो नमो नमः।